जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं Swami Prasad Maurya, Salman Khan पर हमला करने वाले ठग और SDM Jyoti Maurya की देवरानी। इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात Swami Prasad Maurya को लगे तगड़े झटके की, जहां BSP ने गुरुवार की सुबह लोकसभा चुनाव के लिए अपने दो और उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। BSP ने इस लिस्ट में कुशीनगर और देवरिया सीट पर अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है। इस लिस्ट के सामने आते ही Swami Prasad Maurya को तगड़ा झटका लगा है। बीते कई दिनों से उनके BSP के साथ जाने और कुशीनगर से उम्मीदवार बनाए जाने की चर्चा थी। दरअसल कुछ दिनों से Swami Prasad Maurya की पार्टी राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी और BSP के बीच गठबंधन की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन गुरुवार को जब BSP ने अपने दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया तो इन अटकलों पर विराम लग गया है। हालांकि इससे पहले मंगलवार को ही Swami Prasad Maurya ने ऐलान कर दिया था कि वो Kushinagar Seat से 9 मई को नामांकन करेंगे। BSP ने अपनी दूसरी लिस्ट में दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है। पार्टी ने Kushinagar Seat से शुभ नारायण चौहान और देवरिया सीट से संदेश यादव उर्फ मिस्टर को अपना उम्मीदवार बनाया है। हालांकि इंडिया गठबंधन और एनडीए ने इन दोनों ही सीटों पर पहले ही उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया था। गौरतलब है कि बीजेपी ने Kushinagar Seat से विजय दुबे को अपना उम्मीदवार बनाया है। विजय दुबे ने इस सीट से अपना नामांकन भी कर दिया है, जबकि दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के तहत समाजवादी पार्टी के टिकट पर कुशीनगर से अजय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू सेंथवार चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि देवरिया सीट से बीजेपी ने शशांक मणि त्रिपाठी को अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन के तहत कांग्रेस के टिकट पर अखिलेश प्रताप सिंह चुनाव लड़ रहे हैं। इन दोनों ही सीटों पर सातवें और अंतिम चरण में चुनाव होगा। इस चरण के तहत एक जून को वोट डाले जाएंगे। अगली खबर में बात Salman Khan पर हुए हमले की, जहां Salman Khan के घर के बाहर हुई गोलीबारी मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच लगातार आरोपियों की धरपकड़ कर रही है। मंगलवार सात मई को क्राइम ब्रांच ने राजस्थान में पांचवें संदिग्ध मोहम्मद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया।
वहीं अब आरोपी ने पुलिस पूछताछ में कई सारे चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। दरअसल मोहम्मद रफीक चौधरी नाम के इस आरोपी ने Salman Khan के घर की रेकी की वीडियो बनाकर बिश्नोई गैंग को भेजी थी। सलमान के साथ ही 8 अप्रैल 2024 और 12 अप्रैल को मुंबई में रहने वाले दो और एक्टरों के घरों की वीडियो भी बनाई है, ये खुलासा हुआ है। मुंबई पुलिस उसके द्वारा किए गए इन खुलासों की अब जांच कर रही है और उसके मोबाइल फोन को जब्त करके उससे भी डाटा निकाला जा रहा है। उसने अपने फोन से ये वीडियो हटा दी है। ऐसे में पुलिस को तकनीकी विशेषज्ञों का सहारा लेना पड़ रहा है। ये भी सामने आया है कि रफीक बिश्नोई गैंग से छह साल से अधिक से जुड़ा हुआ है। रफीक Anmol Bishnoi और रोहित गोदारा से लगातार वीडियो कॉल पर बात करता था। वो Salman Khan के घर पर फायरिंग करने वाले दोनों आरोपियों को पहले से नहीं जानता था। पुलिस उसे इस मामले में और तथ्य निकालने की कोशिश कर रही है। इसी के साथ ये भी सामने आया है कि Salman Khan के घर पर फायरिंग करने वाले दोनों शूटर विकी गुप्ता और श्री जोगेंद्र पाल पहले डरे हुए थे। उन्हें Anmol Bishnoi ने समझाया था कि अगर वो Salman Khan के घर फायरिंग करते हैं तो उनका नाम हो जाएगा, लोग उन्हें पहचानने लगेंगे। गौरतलब है कि 14 अप्रैल को Salman Khan के घर पर सुबह सुबह दो शूटरों ने हमला कर दिया था। उन्होंने यहाँ कई राउंड फायरिंग की थी। इसके बाद दोनों शूटर फरार हो गए थे। इस घटना की जिम्मेदारी Lawrence Bishnoi गैंग के Anmol Bishnoi ने ली थी। पुलिस ने कुछ दिन की तलाश के बाद ही Salman Khan के घर पर हमला करने वाले दोनों शूटर्स को गुजरात से पकड़ लिया था। ये भुज में छिपे हुए थे। इसके अलावा पुलिस ने दो और आरोपियों को अनुज थापन और चंदर बिश्नोई को पकड़ा था। इन पर हमले के लिए हथियार उपलब्ध कराने का आरोप है। अनुज थापन के अनुज थापन ने बाद में आत्महत्या कर ली थी। पुलिस ने अब इस मामले के पांचवें आरोपी को पकड़ा है और आगे की जांच चल रही है। Salman Khan के घर की सुरक्षा इस बीच बढ़ाई गई है। Salman Khan को काले हिरन के शिकार के मामले में Lawrence Bishnoi लगातार धमकी देता आया है। यह हमला भी उसी के गैंग ने करवाया था। अगली खबर में बात ठगों की, जहां पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल कुछ दिन पहले एक मामला उत्तर प्रदेश के Prayagraj से सामने आया, जहां पर Prayagraj शहर के जॉर्ज टाउन इलाके में एक बुजुर्ग महिला को उन्हीं के घर में तीन दिनों तक आरोपियों ने डिजिटल अरेस्ट करके उनके अकाउंट से एक करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की ठगी कर ली। इस मामले को लेकर Prayagraj के साइबर थाने ने एफआईआर दर्ज की थी, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में चार लोगों को अलग-अलग जगह से गिरफ्तार कर लिया था। पकड़े गए चारों अपराधियों ने पुलिस को यह बताया कि इस तरह के Cyber Crime को अंजाम बैंकॉक, थाईलैंड और नेपाल में बैठकर दिया जाता है। वहीं लोगों को व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर ठगी करके उन्हें इसका शिकार बनाया जाता है।
इसके आगे आरोपियों ने बताया कि अफसर की पत्नी के खाते से उड़ाई गई रकम को डिजिटल मुद्रा में बदल करके देश से बाहर कैश कराया गया। आपको बता दें कि महिला का नाम काकोली दास गुप्ता है, जिसकी उम्र अड़सठ साल है। महिला ने पुलिस को बताया कि उनके फोन पर कॉल करके उनके ऊपर ड्रग्स तस्करी का आरोप लगाया गया, जिसके बाद उन्हें डराकर तीन दिनों तक डिजिटल अरेस्ट करके रखा गया था। काकोली दास गुप्ता जॉर्ज टाउन स्थित घर में अकेली रहती है। उनके पति केंद्र में अफसर थे, जिनका निधन हो चुका है। घटना होने के बाद बुजुर्ग महिला ने मामले की जानकारी अपने भतीजे को दी, जिसके बाद वो भतीजे के साथ पुलिस अफसरों के पास पहुंची, थाने पहुंची और मदद की गुहार लगाई, जिसके बाद पुलिस ने रंगदारी मांगने आईटी एक्ट के साथ साथ कई अन्य धाराओं को लेकर केस दर्ज कर लिया। इतनी बड़ी रकम की हेराफेरी का किस्सा सुनने के बाद पुलिस भी फौरन से एक्टिव हो गई। देखते ही देखते पुलिस ने मामले में चार अलग अलग जगहों से चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं साइबर ठगी गैंग का सरगना देवराय उर्फ राणा है, जो दिल्ली से नेपाल भाग चुका है, जबकि पुलिस ने देवराय राणा के बेटे निशांत राय, नोएडा से राजेश कुमार और दिल्ली से राम उर्फ चेतन को गिरफ्तार कर लिया है। आखिरी खबर SDM Jyoti Maurya से जुड़ी है, जहां उत्तर प्रदेश के Prayagraj में SDM Jyoti Maurya के देवर पर कुछ लोगों ने जानलेवा हमला कर दिया है, जिस कारण उनके सिर पर गंभीर चोट लगी है। उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। Jyoti Maurya के देवर ने हमला करवाने का आरोप अपनी ही पत्नी पर लगाया है, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज करके जांच भी शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक Vinod Kumar Maurya Prayagraj के गंगानगर के रहने वाले हैं। बुधवार को कुछ लोगों ने उन पर हमला कर दिया, जिससे उनके सिर में गंभीर चोट लगी है और उनका अस्पताल में भर्ती करना पड़ा। विनोद की तहरीर पर उनकी पत्नी शुभ्रा और उनके कई साथियों के खिलाफ जानलेवा हमले की एफआईआर दर्ज की गई है। बता दें कि शुभ्रा पेशे से एक टीचर है। इस घटना के बाद से एक बार फिर SDM Jyoti Maurya चर्चा में आ गई है, सुर्खियों में आ गई है, क्योंकि हमले की आरोपी शुभ्रा Jyoti Maurya की देवरानी है और जिन पर हमला हुआ है वो Jyoti Maurya के देवर है। बता दें कि कुछ समय पहले SDM Jyoti Maurya ने अपने देवर विनोद और पति के साथ कई लोगों पर दहेज उत्पीड़न का केस दर्ज कराया था। जानकारी के मुताबिक Vinod Kumar Maurya जीएसटी विभाग में कर्मचारी है। उनका आरोप है कि दो दिन पहले पत्नी शुभ्रा अपने कई साथियों के साथ प्लॉट पर आई और सभी ने मिलकर उन पर हमला कर दिया। पुलिस का कहना है कि पति पत्नी के बीच जमीन को लेकर विवाद चल रहा है। मामले में एफआईआर दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। उधर दूसरी तरफ SDM Jyoti Maurya और उनके सफाई कर्मी पति आलोक कुमार मौर्य के बीच विवाद तलाक की अर्जी पर Prayagraj की फैमिली कोर्ट में लगातार सुनवाई हो रही है, लेकिन अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं आया है। आपको बता दें कि ये मामला उस वक्त सुर्खियों में आया था जब Jyoti Maurya के पति आलोक मौर्य ने अपनी पत्नी पर धोखा देने और उन्हें जान से मारने की साजिश रचने का आरोप लगाया था। उन्होंने दावा किया था कि शादी के बाद आलोक मौर्य ने अपनी पत्नी को पढ़ाया लिखाया और जब वो अफसर बन गई तो उसे उन्होंने छोड़ दिया। आलोक मौर्य के आरोप के बाद ये मामला काफी सुर्खियों में रहा, जिसके बाद Jyoti Maurya ने अपने पति और ससुराल वालों पर दहेज उत्पीड़न का आरोप लगाया और तलाक के लिए कोर्ट में अर्जी दाखिल की।
आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में Swami Prasad Maurya, Salman Khan पर हमला करने वाले साइबर ठग और SDM Jyoti Maurya की देवरानी फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV uttar pradesh.